एवरीवन, आज हम कर रहे हैं worksheet no.107। आज की हमारी worksheet हिंदी की worksheet है और आज की हमारी डेट है ट्वेल्थ ऑफ नवंबर 2020। आज की हमारी worksheet हिंदी की worksheet है, पाठ खिलौने वाला कविता से। यहाँ बच्चे अपना सेक्शन लिखेंगे, यहाँ अपना नाम और यहाँ अपने टीचर का नाम। आज की हमारी worksheet पद्यांश पर आधारित है। पद्यांश क्या होता है? पैसेज। आपने इंग्लिश में और हिंदी में फोर्थ क्लास में भी किए होंगे। आपको कुछ चार या पांच लाइनें आती हैं जो आपने कभी पढ़ी नहीं होती या फिर पढ़ी होती हैं और आप उनको पढ़ करके फिर क्वेश्चंस का आंसर करते हैं। तो यहाँ पर पद्यांश पर आधारित प्रश्न आए हुए हैं। नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा है कि आप सबने अपनी पाठ्य पुस्तक रिमझिम की कविता खिलौने वाला को पढ़ लिया होगा। कविता में आए इस पद्यांश को पढ़िए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। आपको नीचे जो पैराग्राफ दिया गया है आपको ये पढ़ना है। इसके बाद आपको नीचे दिए गए प्रश्नों के आंसर्स करने हैं। सबसे पहले हम फटाफट से ये पढ़ लेते हैं। छोटा सा टी सेट है, छोटे छोटे हैं लोटा थाली, छोटे छोटे धनुष बाण हैं, है छोटी छोटी तलवार, नए खिलौने ले लो भैया, जोर जोर वह रहा पुकार। मुन्नू ने गुड़िया ले ली है, मोहन ने मोटर गाड़ी, मचल मचल सरला कहती है, माँ से लेने को साड़ी। कभी खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी ले आता है। और यहाँ हमारी ये वाली कंप्लीट होती है जितने हमें इस पैराग्राफ पैसेज में दिया गया है। अब हम इस क्वेश्चंस को करेंगे। फर्स्ट वाला क्वेश्चन है, इन पंक्तियों में कुछ खिलौनों के नाम आए हैं जिन्हें खिलौनों वाला खिलौने वाला बेच रहा है। नीचे दर्शाए गए खिलौनों में से जिन खिलौनों के नाम पद्यांश में आए हैं उनका चित्र अपनी कॉपी में बनाइए और उनमें रंग भरिए। तो सबसे पहले हम लोग नीचे दिए गए पिक्चर्स को देखेंगे और फिर देखेंगे कि इनमें से क्या-क्या चीज़ें हमारी पैसेज में आई हैं या फिर पोयम में आई हैं। तो सबसे पहले हमें तोता दिया गया है जो पिंजरे में बंद है। क्या कोई तोतिया, तोता इस, अ, पूरी पोयम में आया है जो हमें यहाँ पर दिया गया है? नहीं आया। नेक्स्ट है बंदर। क्या बंदर आया है? बंदर भी नहीं आया। गाड़ी, क्या गाड़ी आई है? गाड़ी भी मोटर गाड़ी मोहन ने ली है, तो मोटर गाड़ी रोहन मोहन ने ली है, तो मोहन का आंसर यहाँ पर हम इसको सर्कल कर देते हैं। अगला है गुड़िया। क्या गुड़िया किसी ने ली है? मुन्नू ने ली है, तो ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है धनुष बाण। धनुष बाण आया है? हाँ जी, धनुष बाण भी आया है। और तलवार, तलवार भी आया, आई है।
और ये कहाँ कहाँ पर है हम एक बार देख भी लेते हैं। मोटर गाड़ी ये रही, गुड़िया ये रही, धनुष बाण ये रहा और तलवार ये रहा, ये रही। यहाँ हमारा क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट होता है। अब हम इसके बाकी क्वेश्चंस को देख लेते हैं। फर्स्ट है, मोटर गाड़ी किसने खरीदी? मोटर गाड़ी किसने खरीदी थी? मोहन ने। तो यहाँ हमारा आंसर आ जाएगा मोहन, कि मोहन ने मोटर गाड़ी खरीदी। नेक्स्ट हमारा आया है, माँ से साड़ी लेने के बाद किसने कही थी? मचल मचल सरला कहती है माँ से लेने को साड़ी। तो किसने ली है साड़ी? किसने बोला माँ को साड़ी लेने के लिए? सरला ने। तो सेकंड क्वेश्चन का हमारा आंसर आ गया सरला। अब नेक्स्ट हमारा आता है, बालक ने अपनी माँ से ऐसा क्यों कहा? कभी खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी ले आता है? तो सरला ने ये बात अपनी मम्मी को क्यों कही कि क्या खिलौने वाले के पास भी कभी साड़ी होती है? सोचो सोचो जल्दी से बताओ। यह बात सरला ने इसलिए कही क्योंकि खिलौने वाला साड़ी नहीं खिलौने रखता है, और सरला तो कह रही है कि खिलौने ले लो, सॉरी साड़ी ले लो। तो इसलिए बाद में सरला ने खुद ही अपने क्वेश्चन, अपने आंसर को क्वेश्चन कर लिया कि कभी खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी ले आता है? तो ये बात इसीलिए कही क्योंकि खिलौने वाला साड़ी नहीं खिलौने रखता है। तो यहाँ हमारा ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट अब हम करते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर टू। क्या आपने कभी घर में रखे बेकार पुराने सामान से कोई खिलौना बनाया है? जैसे खाली माचिस की डिबिया से गाड़ी, लकड़ी व धागे से धनुष बाण आदि। ऐसे ही बेकार पड़े सामान से कोई खिलौना बनाइए और उसका चित्र या वीडियो अपने शिक्षक शिक्षिका के साथ साझा कीजिए। तो सेकंड क्वेश्चन आपका एक्टिविटी बेस्ड है। इसमें आपको कोई भी वेस्ट मटेरियल से खिलौना बनाना है और बाद में उसकी फ़ोटो सेंड करनी है अपने टीचर के पास। अब हम नीचे आते हैं। नीचे आप सभी को पता है दिवाली आने वाली है, तो इन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हैं और कुछ एक्सप्लेनेशन दिया है पटाखे न जलाने के लिए। तो यहाँ पर लिखा है से नो टू क्रैकर्स। क्यों? क्योंकि एयर पोल्यूशन होता है इससे। तो यहाँ पर पटाखों को कहिए ना, हम प्रण लेते हैं कि पटाखों का प्रयोग नहीं करेंगे, क्योंकि जब पटाखे जलाए जाते हैं तो इनमें से कई प्रकार के रसायन हवा में घुल जाते हैं और वायु की गुणवत्ता को बिगाड़ देते हैं।
वायु की गुणवत्ता क्या होता है? एयर क्वालिटी इंडेक्स, जो कि आपने पिछली मैथ्स की worksheet में पढ़ा था। ये रसायन अत्यधिक हानिकारक होते हैं और अल्जाइमर या कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों का कारण भी बन सकते हैं। हम पटाखों को नहीं जलाकर पर्यावरण को प्रदूषण मुक्त करने में पूरा सहयोग देंगे। तो ये प्लेज है जो आप लोग ले सक, लेना है आपको अपने घर में और बाद में इसकी वीडियो बना करके भी आप शेयर कर सकते हैं। और यहाँ हमारी आज की worksheet जो कि बहुत ही ज़्यादा इजी थी।